सास्यों, भारत जैसे युवादेश में हमारे करोडों नौजवा इस राष्ट की सबसे बड़ी ताकत है। अपने युवाओं की प्रतिभा और उनकी उर्जा राष्ट निर्मार में ज्यादा से ज्यादा उप्योग में आये। इसे केंद्र सरकार सर्वोच्य प्रात्विक्ता दे रही है। आज राष्ट निर्मार के कर्तव्यपत से जुड़ रहे अपने इकतर हजार से ज्यादा नए सयोग्यों का मैं स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। जिन पदों पर आपकी नियुक्ति होने जा रही हैं, उसे आपने कठीन परिश्रम से कड़ी प्रतियोगिता में सफल होकर हासिल किया है। इसके लिए आपको और आपके परिवार को भी उतना ही हक है बधाई प्राप्त करने का। मेरे युवा साथियों, आपको ये नई जिम्मेदारी एक विशेश कालखन में मिल रही है। देश अमरित काल में प्रवेश कर चुका है। हम देशवास्यों ने मिलकर इस अमरित काल में भारत को विक्सित बनाने का प्राण लिया है। इस प्राण की प्राप्ति में आप सभी देश के सार्ती बनने जा रहे हैं। आप सभी जो नई जिम्मेदारी सभालने जा रहे हैं। उसमें आप अन्य देशवास्यों के सामने केंद्र सरकार के प्रतिनिदी के तोर पर नियूकत होंगे एक प्रकार से। ऐसे मैं आपको एक और बात याद जरूर रखनी चाहिए। अपना कर्तव्य निभाने के लिए आपको अपनी भूमी का अच्छी तरह समझनी होगी। एक जनसवत के तोर पर अपनी सेवाएं देने के लिए आपको अपनी ख्षमता बढ़ाने, कैपेसिटी बिलिंग पर भी लगातार फोकस करना चाहिए। आज सरकार का प्रयास टेक्नोलोजी की मदद से हर सरकारी कर्मचारी को बहतर ट्रेनिंग की सुविदा देने का है। हाल ही में जो कर्मयोगी भारत टेक्नोलोजी प्रेटफर्म लाँच हुआ है, उसमें कही तरह के ओनलाइन कोर्सी सुपलप्तत हैं। आज ही आप जैसे नए सरकारी कर्मचारियों के लिए एक विशेश कोर्स की शुरुवाद भी की जा रही है। इसको नाम दिया गया है कर्मयोगी प्रारंबह। आप कर्मयोगी भारत प्लेटफर्म पर उपलब्द ऑनलाइन कोर्सेस का जरूर जाइदा फाइदा उठाएंगे ही। इससे आपकी स्कील भी अपग्रेड होगी और भविश में आपको अपने केरियर में भी काफी लाब होगा।